नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel rewantraj mathematics में। साथियों, जैसा कि आप सभी को पता है कि 8 बजे अपनी जो लाइव क्लास स्टार्ट होती है और हो चुकी है, 8 बज चुके हैं साथियों, जल्दी से जुड़ जाइए आज के इस सेशन में। आज का सेशन बहुत ही शानदार और इम्पोर्टेंट रहने वाला है, तो चलिए साथियों जुड़ जाइए। 8 बज चुके हैं, आवाज़ और वीडियो एकदम क्लियर चल रहा है क्या, कमेंट करके बता दीजिए। आप सभी का हार्दिक स्वागत एक बार पुनः साथियों इस चैनल पर। रीट शिक्षक भर्ती 2021 के लिए मनोविज्ञान के 5000 प्लस प्रश्नों की जो सीरीज है, आज उसका दूसरा दिन है, यानी पार्ट 2 हम देखेंगे। विभिन्न भर्ती परीक्षाओं में आए हुए प्रश्न हम इस वीडियो में कर रहे हैं। तो चलिए साथियों करते हैं इस सेशन को स्टार्ट। स्टार्ट। क्या आप तैयार हैं? एक बार कमेंट करके बता दीजिए सभी साथी, फिर स्टार्ट करते हैं इस सेशन को साथियों। चलिए सभी जुड़ जाइए और लाइक और शेयर कर दीजिए सेशन को। आगे बढ़ते हैं फिर प्रश्नों की ओर साथियों। तो चलिए साथियों 31वां क्वेश्चन हम देखेंगे आज। 31वें क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अब 30 क्वेश्चन हमने कल कर लिए थे, 31वां क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है साथियों। एक भावी शिक्षक के रूप में आपको डॉट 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 की आवश्यकता होगी और विभिन्न छात्रों की कक्षा के साथ जुड़ना होगा। एमपी टेट 2019 का क्वेश्चन, टाइम शुरू हो चुका है आपकी स्क्रीन पर साथियों। जल्दी से बता दीजिए एक भावी साथियों, जल्दी से कमेंट कर दीजिए राइट आंसर क्या रहेगा। एक भावी शिक्षक के रूप में आपको की आवश्यकता होगी, विभिन्न छात्रों की कक्षा के साथ जुड़ना होगा। डील, जुड़ने, समझ या सहयोग, चार विकल्प आपके सामने साथियों। टाइम खत्म होने जा रहा है साथियों, लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और कमेंट कर दीजिए। बिल्कुल कमेंट आने स्टार्ट हो चुके हैं। राइट आंसर क्या रहेगा साथियों? Option number C correct answer रहेगा, समझ। सी ऑप्शन जिन्होंने भी बताया है बिल्कुल करेक्ट आंसर है साथियों। सी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा। इस प्रश्न का सी ऑप्शन जो है साथियों वो करेक्ट आंसर रहेगा। कौन सा? C option. आगे बढ़ते हैं साथियों 32वें क्वेश्चन की ओर। क्षैतिज डेकल आयु नामक घटना का वर्णन किसने किया? एमपी टेट 2019 का क्वेश्चन, टाइम स्टार्ट हो चुका है साथियों। क्षैतिज डेकल आयु नामक घटना का वर्णन किसने किया ये बताना है। चार विकल्प आपके सामने हैं, एरिक्सन, पियाजे, फ्राइड या वाइगोत्स्की साथियों। एमपी टेट 2019 का क्वेश्चन है, क्षैतिज डेकल आयु नामक घटना का वर्णन किसने किया? साथियों इस प्रश्न का राइट आंसर क्या रहेगा? जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। बहुत ही बढ़िया साथियों, चलिए बत्तीस नंबर का राइट आंसर क्या रहेगा साथियों? जीन पियाजे इसका राइट आंसर रहेगा। जिन्होंने भी बी ऑप्शन कमेंट किया है बिल्कुल करेक्ट आंसर है साथियों, बी ऑप्शन बत्तीस नंबर का। आगे बढ़ते हैं साथियों, तैंतीस नंबर, निर्देशात्मक विकास शब्द सूचित करता है। चलिए बताइए, निर्देशात्मक विकास शब्द किसको सूचित करता है साथियों? चार विकल्प आपके सामने हैं, दर को, सीमा को, दिशा को या विशिष्ट गुण को। चलिए, निर्देशात्मक विकास शब्द किसको सूचित करता है? एमपी टेट 2019 का आया हुआ क्वेश्चन, हम सारे आए हुए क्वेश्चन ही कर रहे हैं साथियों। प्रश्न नंबर 33 का राइट आंसर क्या रहेगा? समय समाप्त होने जा रहा है साथियों। प्रश्न नंबर 33 का आपका राइट आंसर जिन्होंने डी ऑप्शन बताया है बिल्कुल करेक्ट आंसर है, विशिष्ट गुण इसका करेक्ट आंसर रहेगा साथियों, डी ऑप्शन। आगे बढ़ते हैं, सेशन को लाइक कर दीजिएगा। चौंतीसवां क्वेश्चन आ चुका है, मनोलैंगिक विकास सिद्धांत के अनुसार निम्न अवस्थाओं में से किसके निर्धारण से निर्भरता में सुधार होता है? चलिए साथियों, चार विकल्प आपके सामने। निर्धारण का मतलब फिक्सेशन में, फिक्सेशन से निर्भरता में सुधार होता है साथियों। किसके निर्धारण से निर्भरता में सुधार होता है ये पूछा गया है। गुदा यानी एनल, मौखिक यानी ओरल, सुसुप्ता यानी लेटेंसी या लैंगिक यानी फैलिक। जो मनोलैंगिक विकास सिद्धांत है फ्राइड का, उससे संबंधित ये क्वेश्चन है साथियों। राइट आंसर क्या रहेगा साथियों? प्रश्न नंबर चौंतीस का जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा साथियों मौखिक या ओरल। ऑप्शन नंबर बी बताने वाले सभी साथी बिल्कुल करेक्ट आंसर बता रहे हैं। चौंतीस का बी ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। आगे बढ़ते हैं साथियों पैंतीस नंबर की ओर। विकास हमेशा बच्चे की उम्र से मेल खाता है, यह डॉट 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 के सिद्धांत के कारण होता है। जल्दी से कमेंट कर दीजिए। विकास हमेशा बच्चे की उम्र से मेल खाता है, यह कौन से सिद्धांत के कारण होता है साथियों? निरंतरता, एक समान पैटर्न, एकीकरण या व्यक्तिगत विभिन्नता। चलिए बता दीजिए जल्दी से, प्रश्न नंबर 35 का राइट आंसर क्या रहेगा साथियों? कौन सा सिद्धांत है साथियों? पैंतीसवें का राइट आंसर, आंसर आने स्टार्ट हो चुके हैं, आ भी गए हैं, बिल्कुल बहुत ही बढ़िया साथियों। प्रश्न नंबर 35 का राइट आंसर रहेगा साथियों एक समान pattern, option number B correct answer रहेगा प्रश्न नंबर 35 का। आगे देखिए 36 नंबर क्वेश्चन साथियों आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। प्राथमिक विद्यालयों के बच्चों में समस्या निवारण कौशल में सुधार करने का सबसे अच्छा तरीका क्या है? चार विकल्प आपके सामने है, टाइम शुरू हो चुका है, ध्यानपूर्वक इन विकल्पों को पढ़िए साथियों। प्राथमिक विद्यालयों के बच्चों में समस्या निवारण कौशल में सुधार करने का सबसे अच्छा तरीका क्या है? चार विकल्प आपके सामने दिए गए हैं साथियों।
बिल्कुल करेक्ट आंसर आने स्टार्ट हो चुके हैं। प्रश्न नंबर 36 का राइट आंसर क्या रहेगा, जल्दी से आप भी कमेंट कर दीजिए। लाइक और शेयर जरूर करें साथियों, समय समाप्त हो रहा है। आपका 36 का राइट आंसर क्या रहेगा साथियों? बी ऑप्शन, उन समस्याओं का समाधान खोजना जिनका वे अपने दैनिक जीवन में सामना करते हैं साथियों। ठीक है, ये सबसे अच्छा तरीका रहेगा साथियों। बी ऑप्शन जिन्होंने भी बताया है बिल्कुल करेक्ट आंसर है प्रश्न नंबर 36 का। आगे बढ़ते हैं साथियों सैंतीसवें प्रश्न में, बच्चा किस उम्र में भाषा की समझ दिखाना शुरू कर देता है? टाइम शुरू हो चुका है साथियों। बच्चा किस उम्र में भाषा की समझ दिखाना शुरू कर देता है, ये बताना आपको। एमपी टेट 2019 के क्वेश्चन चल रहे हैं ये। जन्म से ही, तीन महीने पर, छः महीने पर या नौ महीने पर। आपसे पूछा गया है कि बच्चा किस उम्र में भाषा की समझ दिखाना शुरू कर देता है, शुरू कर देता है पूछा गया है साथियों। चार विकल्प आपके सामने। चलिए जी, बहुत ही बढ़िया। सैंतीस नंबर का राइट आंसर क्या रहेगा साथियों? छः महीने पर राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी। जो बच्चा है वो भाषा की समझ दिखाना शुरू करता है किस महीने में? छः महीने पर शुरू कर देता है साथियों। सैंतीस नंबर का राइट आंसर सी ऑप्शन रहेगा। आगे बढ़ते हैं साथियों अड़तीस नंबर में, कोहलबर्ग के अनुसार नैतिक विकास में पहला चरण कौन सा है? बिल्कुल इजी क्वेश्चन आप लोगों के लिए। कोहलबर्ग के अनुसार नैतिक विकास में पहला चरण क्या है साथियों? पूर्व परंपरागत नैतिकता, पेरी परंपरागत नैतिकता, परंपरागत नैतिकता या पश्च परंपरागत नैतिकता। कोहलबर्ग ने तीन स्तर बताए हैं, पूर्व परंपरागत, परंपरागत और पश्च परंपरागत। तो निश्चित रूप से इसका राइट आंसर आप सभी ने बिल्कुल सही दे दिया है। पहला स्तर कौन सा रहेगा? तो पहला स्तर कौन सा बताया है साथियों उन्होंने? पूर्व परंपरागत प्री कन्वेंशनल स्टेज बताया है। तो साथियों राइट आंसर रहेगा आपका ऑप्शन नंबर ए, अड़तीस नंबर लगभग सभी लोगों का बिल्कुल सही आंसर। आगे बढ़ते हैं साथियों उनचालीस नंबर में, फ्रायड ने किस पद का उपयोग मन की संरचना के अपने सिद्धांत का वर्णन करने के लिए किया? चलिए बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है साथियों। फ्रायड ने किस पद का उपयोग मन की संरचना के अपने सिद्धांत का वर्णन करने के लिए किया है? चेतना, आइसबर्ग, लिबिडो या लैंडस्केप। देखते हैं कितने लोग इसका सही आंसर देते हैं साथियों। फ्रायड ने किस पद का उपयोग मन की संरचना के अपने सिद्धांत का वर्णन करने के लिए किया? बिल्कुल बहुत ही बढ़िया साथियों। राइट आंसर क्या रहेगा उनचालीस नंबर का? बिल्कुल ए ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। जिन साथियों ने उनचालीस में ए ऑप्शन बताया है चेतना, बिल्कुल करेक्ट आंसर है साथियों उनचालीस का ए ऑप्शन। आगे बढ़ते हैं चालीस नंबर की ओर। कौन सा सामाजिक प्रेरक दूसरों को नियंत्रित करने और उन्हें प्रभावित करने की आवश्यकता द्वारा वर्णित होता है? टाइम स्टार्ट हो चुका है साथियों। कौन सा सामाजिक प्रेरक दूसरों को नियंत्रित करने और उन्हें प्रभावित करने की आवश्यकता द्वारा वर्णित होता है? शक्ति, उपलब्धि, संबंधन या उद्देश्य।
चलिए बता दीजिए साथियों, सामाजिक प्रेरक दूसरों को नियंत्रित करने और प्रभावित करने की आवश्यकता द्वारा वर्णित होता है। बहुत ही बढ़िया साथियों, चलिए बहुत ही बढ़िया, चालीस नंबर का राइट आंसर आ गया है। बिल्कुल करेक्ट आंसर क्या रहेगा साथियों चालीस नंबर का? ऑप्शन नंबर सी संबंधन, सी ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा साथियों। प्रश्न नंबर चालीस का सी ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। रोज रात आठ बजे लाइव क्लास होगी साथियों, जरूर जुड़ जाया करिए डेली। अगला क्वेश्चन है इकतालीस नंबर, शरीर के केंद्रीय भाग से परिधियों की परिधियों या अग्रांगों की ओर विकास दर्शाता है। विकेंद्रित विकास के सिद्धांत को, मध्य बाह्य विकास के सिद्धांतों को, सोपानीय विकास के सिद्धांतों को या विकिरणीय विकास के सिद्धांतों को। शरीर के केंद्रीय भाग से परिधियों या अंगरांगों की ओर विकास दर्शाता है। राइट आंसर क्या रहेगा साथियों? जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट करें सभी साथी। चलिए इकतालीस नंबर का राइट आंसर क्या रहेगा साथियों? बिल्कुल बिल्कुल इकतालीस नंबर का राइट आंसर जो है साथियों वह रहेगा ए ऑप्शन, यहाँ पर करेक्ट आंसर रहेगा ए ऑप्शन जिन्होंने बताया है बिल्कुल करेक्ट आंसर है साथियों। विकेंद्रित विकास के सिद्धांतों को दर्शाता है। सीटेट 2018 लेवल सेकंड का क्वेश्चन है साथियों। अगला क्वेश्चन आपके सामने है साथियों, विद्यालय बच्चों के समाजीकरण की एक ऐसी संस्था है जहां पर क्या होता है बताइए। प्रमुख स्थान विद्यालय दिनचर्या का होता है, प्रमुख स्थान विद्यालय गतिविधियों का होता है, प्रमुख स्थान विद्यालय शिक्षकों का होता है या प्रमुख स्थान विद्यालय बच्चों का होता है। सीटेट 2018 लेवल सेकंड का क्वेश्चन। विद्यालय बच्चों के सामाजिकीकरण की एक ऐसी संस्था है जहां पर क्या होता है ये बताना है साथियों। चलिए चार विकल्प आपके सामने, राइट आंसर आने स्टार्ट हो चुके हैं। बिल्कुल करेक्ट आंसर क्या रहेगा बयालीस नंबर का? वेरी गुड, डी ऑप्शन बताने वाले सभी साथी सही है। विद्यालय एक ऐसी संस्था है जहां पर सामाजिकरण की एक ऐसी संस्था है जहां पर प्रमुख स्थान जो है विद्यालयी बच्चों का होता है साथियों। डी ऑप्शन जिन साथियों ने बताया है बिल्कुल करेक्ट आंसर है। आगे बढ़ते हैं साथियों तैंतालीस नंबर की ओर। मनोविज्ञान शाला उत्तर प्रदेश में कहाँ स्थित है? बिल्कुल इजी क्वेश्चन आप लोगों के लिए। यूपी टेट 2018 लेवल सेकंड में यह आया हुआ है साथियों। मनोविज्ञान शाला उत्तर प्रदेश में कहाँ पर स्थापित की गई थी या कहाँ पर स्थित है? लखनऊ, इलाहाबाद, आगरा या वाराणसी। बिल्कुल आंसर आने स्टार्ट हो चुके हैं, बिल्कुल सही आंसर भी आ रहे हैं। मनोविज्ञान शाला जो है उत्तर प्रदेश में कहाँ पर है आप सभी को पता होना चाहिए। बिल्कुल इजी क्वेश्चन है, यूपी टेट में आया हुआ क्वेश्चन है। राइट आंसर क्या रहेगा साथियों? इलाहाबाद में स्थित है। बी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा, जिन साथियों ने बताया बिल्कुल करेक्ट आंसर। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन चौवालीस नंबर कितने लोग सही करते हैं देखते हैं। द बिहेवियर ऑफ ऑर्गेनिज्म नामक पुस्तक के लेखक कौन हैं? चलिए यूपी टेट 2018 लेवल सेकंड का question, the behaviour of organism नामक पुस्तक के लेखक कौन हैं? स्किनर, हल, पावलव या थॉर्नडाइक। चार विकल्प आपके सामने हैं साथियों। द बिहेवियर ऑफ ऑर्गेनिज्म. कितने लोग सही आंसर बताते हैं, देखते हैं पुस्तकों के नाम और लेखक याद है या नहीं है। बिल्कुल बहुत ही बढ़िया साथियों, कमेंट आ चुके हैं, करेक्ट आंसर भी आ चुके हैं साथियों। प्रश्न नंबर चौवालीस का राइट आंसर रहेगा स्किनर। स्किनर की पुस्तक का नाम है साथियों, ए ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। द बिहेवियर ऑफ ऑर्गेनिज्म किसने लिखी है? स्कर, स्किनर ने। आगे बढ़ते हैं साथियों 45 नंबर की ओर। निम्न में से कौन सा वृद्धि और विकास का प्रथम चरण है? यूपीटेट 2018 लेवल सेकंड का क्वेश्चन। निम्न में से कौन सा वृद्धि और विकास का प्रथम चरण है साथियों? शारीरिक विकास, सामाजिक विकास, नैतिक विकास या मानसिक विकास। चार विकल्प आपके सामने साथियों। निम्न में से कौन सा वृद्धि और विकास का प्रथम चरण है? प्रश्न नंबर 45 का राइट आंसर रहेगा साथियों शारीरिक विकास, option number A correct answer रहेगा। चलिए, जिन साथियों ने ए ऑप्शन बताया शारीरिक विकास जो है साथियों वृद्धि और विकास का प्रथम चरण माना जाता है, ए ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा प्रश्न नंबर 45 का। आगे देखिए साथियों 46 नंबर क्वेश्चन आ चुका है। किसी भाषा के स्वीकृत ध्वनि संयोजकों को इसके डॉट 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 नियमों के अंतर्गत बताया जाता है। जो कोई भाषा होती है साथियों उसके स्वीकृत ध्वनि जो संयोजक होते हैं उसको किस नियम के अंतर्गत बताया जाएगा? व्याकरणिक, व्याख्यात्मक, विभक्ति विषयक या ध्वनि संबंधी। चार विकल्प आपको मैंने बताए। सीटेट लेवल सेकंड 2018 में ये क्वेश्चन आया हुआ है साथियों, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, इजी क्वेश्चन है। स्वीकृत ध्वनि संयोजकों को कौन से नियम के अंतर्गत बताया जाएगा? बिल्कुल आंसर आ चुके हैं। करेक्ट आंसर क्या रहेगा साथियों? डी ऑप्शन, ध्वनि संबंधी नियमों के अंतर्गत निश्चित रूप से बताया जाएगा। डी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा प्रश्न नंबर छियालीस का। आगे देखिए साथियों सैंतालीस नंबर, जब सोचने की प्रक्रिया किसी भाषा द्वारा प्रभावित होती है तो ऐसी स्थिति को क्या कहा जाता है? सीटेट 2018 लेवल सेकंड। जब सोचने की प्रक्रिया किसी भाषा द्वारा प्रभावित होती है तो उसे क्या कहते हैं? भाषा निर्धारित, संज्ञानात्मक पक्ष, सामाजिक भाषा उद्धृत या संस्कृति प्रभावित। साथियों राइट आंसर क्या रहेगा? जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। भाषा द्वारा प्रभावित होती है तो ऐसी स्थिति को क्या कहेंगे साथियों? बिल्कुल अलग अलग आंसर आ रहे हैं साथियों। इसका राइट आंसर क्या रहेगा? भाषा निर्धारित, ए ऑप्शन जिन्होंने बताया है बिल्कुल करेक्ट आंसर है साथियों। सैंतालीस नंबर का ए ऑप्शन सही आंसर। आगे बढ़ते हैं साथियों 48 नंबर में स्व जागरूकता एवं संज्ञानात्मक क्षमताओं का नियंत्रण जैसे योजना बनाना, समीक्षा करना और संशोधन करना इत्यादि किसके अंतर्निहित है? चलिए चार विकल्प आपके सामने, समय शुरू हो चुका है।
स्व जागरूकता एवं संज्ञानात्मक क्षमताओं का नियंत्रण, जैसे योजना बनाना, समीक्षा करना और संशोधन करना, ये किसके अंतर्निहित आएंगे या अंतर्गत आएंगे? संज्ञान बोध, ध्यान, समायोजन या केंद्रीकरण। चार ऑप्शन आपके सामने है साथियों। बहुत ही बढ़िया। सेशन को लाइक करो भाई, लाइक कम है, लाइक करें, शेयर करें साथियों। जब अपने सौ लोग लाइव आने लग जाएंगे तब अपन सौ परसेंट लेके आ जाएंगे डेली साथियों। चलिए राइट आंसर क्या रहेगा साथियों? संज्ञान बोध, ए ऑप्शन जिन्होंने बताया है ए ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। जब लाइव में अपने सौ प्लस लोग आ जाएंगे, हम डेली सौ परसेंट करने वाले हैं, कुल पाँच हज़ार प्लस परसेंट करने हैं साथियों अपने को। अगला क्वेश्चन गुण पचास नंबर, जंजोक का यह मानना है कि संज्ञान और भाव होते हैं। चलिए सीटेट 2018 लेवल सेकेंड, स्वतंत्र, अंतर संबंधित, एकीकृत या अन्योन्य आश्रित। चलिए बताइए साथियों, जंजोक क्या मानते हैं कि संज्ञान और भाव जो है वो स्वतंत्र होते हैं या अंतर संबंधित होते हैं या एकीकृत होते हैं या अन्योन्य आश्रित होते हैं। चलिए गुण पचास नंबर का राइट आंसर क्या रहेगा साथियों? बहुत ही बढ़िया। गुण पचास नंबर का जो राइट आंसर रहेगा साथियों वह रहेगा ऑप्शन नंबर ए स्वतंत्र। ए ऑप्शन जिन्होंने भी बताया है बिल्कुल करेक्ट आंसर है। आगे बढ़ते हैं साथियों पचास नंबर की ओर। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कितने महीनों की आयु के बीच अधिकांश बच्चे शब्दों को मिलाकर छोटे छोटे वाक्य बोलना शुरू कर देते हैं? सी टेट 2018 लेवल सेकंड का क्वेश्चन, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है साथियों। कितने महीनों की आयु के बीच अधिकांश बच्चे शब्दों को मिलाकर छोटे छोटे सेंटेंस यानी वाक्य बोलना शुरू कर देते हैं? 18 से 24 माह, 24 से 30 माह, 30 से 36 माह या 12 से 18 माह। चलिए कौन आंसर देता है सही ये देखना है। राइट आंसर क्या रहेगा 50 नंबर प्रश्न का साथियों? तो साथियों पचासवें का राइट आंसर बिल्कुल करेक्ट आंसर ए ऑप्शन रहेगा। 18 से 24 माह के जो बच्चे होते हैं साथियों वो अधिकांश बच्चे जो है शब्दों को छोटे छोटे शब्दों को मिलाकर छोटे छोटे वाक्य बोलना शुरू कर देते हैं। ए ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा। आगे बढ़ते हैं साथियों इक्यावन नंबर में, निम्न में से कौन सी बाल्यावस्था की एक विशेषता नहीं है? चलिए कमेंट कर दीजिए। यूपी टेट 2018 लेवल सेकंड, निम्न में से कौन सी बाल्यावस्था की एक विशेषता नहीं है? सामू सामूहिकता की प्रबलता, जिज्ञासा की कमी, अभिवृद्धि में स्थिरता या समूह एवं खेलों में सहभागिता। चलिए बाल्यावस्था की विशेषता नहीं है पूछा गया है, ध्यान से पढ़ लेना प्रश्न। इक्यावन नंबर का राइट आंसर आ गया है, बिल्कुल बिल्कुल बहुत ही बढ़िया। सेशन को लाइक और शेयर करें साथियों। इक्यावन नंबर का राइट आंसर क्या रहेगा? जिज्ञासा की कमी। ऑप्शन नंबर जो बी है वो आपका करेक्ट आंसर रहेगा। जिज्ञासा की कमी ये विशेषता नहीं है, जिज्ञासा तो होती है साथियों। ठीक है, आगे बढ़ते हैं साथियों।
आगे देखिए बावन नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। कोहलबर्ग के सिद्धांत के योगदान के रूप में निम्न में से किसे माना जा सकता है? चलिए, कोहलबर्ग के सिद्धांत के योगदान के रूप में निम्न में से किसे माना जा सकता है? सीटेट 2018 लेवल फर्स्ट का क्वेश्चन आ चुका है। चार विकल्प आपके सामने, ध्यानपूर्वक पढ़ लीजिए, विकल्पों को राइट आंसर बता दीजिए। कोहलबर्ग के सिद्धांत के योगदान के रूप में निम्न में से किसे माना जा सकता है? समय समाप्त होने को है, जल्दी से कमेंट कर दीजिए साथियों, राइट आंसर क्या रहेगा। बिल्कुल प्रश्न नंबर बावन का जो राइट आंसर रहेगा साथियों वो क्या रहेगा? डी ऑप्शन रहेगा साथियों। यह है नैतिक तर्क और कार्यवाही के बीच एक स्पष्ट संबंध स्थापित करता है कौन? लॉरेंस कोहलबर्ग का नैतिक विकास का सिद्धांत। डी ऑप्शन जिन्होंने बताया है बिल्कुल करेक्ट आंसर है साथियों। ये सीटेट 2018 लेवल फर्स्ट में आया हुआ क्वेश्चन है। आगे बढ़ते हैं साथियों प्रश्न नंबर तिरपन की ओर। चलिए, किसी भी नई भाषा को सीखने के लिए कहाँ से प्रारंभ किया जाना चाहिए? चार विकल्प आपके सामने, यूपी टेट लेवल फर्स्ट 2018। किसी भी नई भाषा को सीखने के लिए कहाँ से प्रारंभ किया जाना चाहिए? अक्षरों व शब्दों के मध्य साहचर्य से, वाक्यों के निर्माण से, शब्दों के निर्माण से या कोई नहीं? बता दीजिए जल्दी से राइट आंसर क्या रहेगा। किसी भी नई भाषा को सीखने के लिए कहाँ से प्रारंभ किया जाना चाहिए? बिल्कुल बहुत ही बढ़िया साथियों, राइट आंसर क्या रहेगा? आ चुका है right answer, very good. Right answer रहेगा साथियों अक्षरों व शब्दों के मध्य साहचर्य से प्रारंभ किया जाना चाहिए। बिल्कुल ए ऑप्शन जिन्होंने भी बताया है बिल्कुल करेक्ट आंसर है प्रश्न नंबर तिरपन का। चलते हैं आगे बढ़ते हैं साथियों, मजा आ रहा है या नहीं आ रहा है एक बार कमेंट करके बता दीजिए। लाइक बिल्कुल कम है, लाइक करें, जो भी नए जुड़े हैं वो लाइक कर दे साथियों। अगला क्वेश्चन देखते हैं, चौपन नंबर आपके सामने है। संज्ञानात्मक क्षेत्र का सही क्रम कौन सा है? यूपी टेट 2018 लेवल फर्स्ट का क्वेश्चन, टाइम शुरू हो चुका है साथियों। संज्ञानात्मक क्षेत्र का सही क्रम कौन सा है? चार विकल्प आपके सामने, ध्यानपूर्वक पढ़िए, आप सभी को ये क्वेश्चन आना चाहिए, बिल्कुल इजी क्वेश्चन है साथियों। इसी प्रकार के क्वेश्चन परीक्षा में आए हैं और ये जो भी 5000 प्लस पर्सन देखेंगे सब किसी ना किसी शिक्षक भर्ती परीक्षा में आए हुए मिलेंगे आपको। आगे डेट आपके लिखी हुई है कि कौन सी परीक्षा में आया हुआ है, कौन से लेवल में आया हुआ है, सारी डिटेल आपको बताई जा रही है। तो संज्ञानात्मक क्षेत्र का सही क्रम, बिल्कुल बहुत ही बढ़िया साथियों, राइट आंसर क्या रहेगा? डी ऑप्शन जिन्होंने बताया है करेक्ट आंसर रहेगा साथियों। ज्ञान, उसके बाद आएगा अवबोध, फिर आएगा अनुप्रयोग, विश्लेषण, संश्लेषण और मूल्यांकन। ये क्रम होता है संज्ञानात्मक क्षेत्र का सही। तो डी ऑप्शन जिन साथियों ने बताया है बिल्कुल करेक्ट आंसर है। आगे बढ़ते हैं साथियों प्रश्न नंबर पचपन की ओर। पचपन नंबर क्वेश्चन आपके सामने है, निम्न में से कौन सा अवबोध स्तर के शिक्षण में शामिल है?
अवबोध के अंदर क्या आएगा इन चार में से ये बताना है। यूपी टेट 2018 लेवल फर्स्ट। ऑप्शन आपके हैं पृथक्करण, अनुप्रयोग, तुलना या अन्वेषण। बहुत ही इजी क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है साथियों। अवबोध स्तर के अंतर्गत कौन सा आएगा इनमें से ये बताना है आपको प्रश्न नंबर पचपन के अंतर्गत। तो साथियों क्या आएगा? बिल्कुल अवबोध में राइट आंसर आ गया है साथियों। क्या आएगा राइट आंसर इसका? पचपन नंबर का राइट आंसर रहेगा तुलना। तुलना करना, अंतर करना, ये सारे अवबोध में आते हैं साथियों। सी ऑप्शन जिन साथियों ने बताया है बहुत ही अच्छी तैयारी है और शानदार आंसर कर रहे हैं साथियों। इसी प्रकार से आप अपना प्यार बनाए रखें। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। पहले लाइक कर दीजिए, जिन्होंने भी लाइक नहीं किया लाइक में कमी नहीं आनी चाहिए। आपको पता है कि विभिन्न भर्ती परीक्षाओं में आए हुए क्वेश्चन का कलेक्शन करना कितना मुश्किल है और वहाँ यहाँ पर आपको जो है लिख करके पूरी स्लाइड के रूप में बताया जा रहा है। तो चलिए लाइक तो बनता है साथियों। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। छप्पन नंबर, एक छात्र पढ़ रहा है, उसका नाम लेकर किसी ने बुलाया, निम्न में से किस संवेदना द्वारा वह अपनी अनुक्रिया या प्रतिक्रिया प्रकट करेगा? चलिए बताइए। चार विकल्प आपके सामने। एक छात्र पढ़ रहा है, किसी ने भी उसका नाम लेकर उसको बुलाया है, तो किस संवेदना द्वारा वह अपनी अनुक्रिया प्रकट करेगा, ये पूछा गया आपसे। दृष्टि संवेदना, स्पर्श संवेदना, ध्वनि संवेदना या प्रत्यक्ष संवेदना। चार विकल्प आपके सामने साथियों। कमेंट कर दीजिए जल्दी से। बहुत ही बढ़िया साथियों, आ चुके हैं कमेंट। बिल्कुल छप्पन नंबर का राइट आंसर आ चुका है। बहुत बहुत धन्यवाद सभी का। लाइक और शेयर करते रहें साथियों। वह अपनी अनुक्रिया किससे प्रकट करेगा साथियों? ध्वनि संवेदना से प्रकट करेगा। बिल्कुल सी ऑप्शन जिन्होंने भी बताया है बिल्कुल करेक्ट आंसर रहेगा प्रश्न नंबर छप्पन का। आगे बढ़ते हैं सत्तावन नंबर की ओर। पियाजे के संज्ञानात्मक विकास, पियाजे के सिद्धांत के अनुसार प्राक संक्रियात्मक अवस्था की अवधि क्या है? ये पूछा गया है कि जो पियाजे का संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत है उसमें जो प्राक संक्रियात्मक या पूर्व संक्रियात्मक कह सकते हैं अवस्था है, उसकी अवधि या समय काल पूछा गया है। यूपी टेट 2018 लेवल फर्स्ट, चार से आठ वर्ष, जन्म से दो वर्ष, दो से सात वर्ष या पाँच से आठ वर्ष। आप सभी को आ रहा है ये क्वेश्चन, मुझे पता है अच्छी तरीके से। कमेंट कर दीजिए बस। आ चुके हैं राइट आंसर। बहुत ही बढ़िया साथियों, आपकी तैयारी शानदार है। इसी प्रकार डेली आठ बजे जुड़ जाया करें आप लाइव सेशन में। राइट आंसर क्या रहेगा साथियों? दो से सात वर्ष तक पूर्व संक्रियात्मक या प्राक संक्रियात्मक अवधि रहती है। चार अवस्थाएं उन्होंने बताई है साथियों। सी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा प्रश्न नंबर सत्तावन का। आगे बढ़ते हैं साथियों अट्ठावन नंबर की ओर। चलिए अट्ठावनवां क्वेश्चन आ चुका है। इनमें से कौन सा मनोवैज्ञानिक भाषा विकास से संबंधित है? चलिए यूपी टेट 2018 लेवल फर्स्ट का क्वेश्चन है। कौन सा मनोवैज्ञानिक भाषा विकास से संबंधित है? चार विकल्प हैं, पावलोव, बीने, चॉम्स्की या मेस्लो।
चलिए कमेंट कर दीजिए, लाइक कर दीजिए सेशन को और शेयर कर दीजिए। लाइक और शेयर में कमी नहीं आनी चाहिए साथियों, इससे हमें मोटिवेशन मिलता है। अट्ठावन नंबर का राइट आंसर आ चुका है अपने पास, तो अट्ठावन नंबर का राइट आंसर चॉम्स्की हो जाएगा। नोम चॉम्स्की ने साथियों भाषा विकास का सिद्धांत भी दिया है और इन्होंने बताया कि भाषा एक जन्मजात होती है। सी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा। भाषा विकास से संबंधित मनोवैज्ञानिक कौन है? नोम चॉम्स्की। आगे बढ़ते हैं साथियों प्रश्न नंबर उनसाठ की ओर। गिरो अवस्था किस आयु वर्ग एवं विलंब विकास से संबंधित है? ये क्वेश्चन बहुत अच्छा क्वेश्चन है, लेवल का क्वेश्चन है साथियों। यूपी टेट 2018 लेवल फर्स्ट में आया हुआ क्वेश्चन है। जल्दी से कमेंट कर दीजिए राइट आंसर क्या रहेगा। गिरो अवस्था किस आयु वर्ग एवं विलंब विकास से संबंधित है? पहला विकल्प है 16 से 19 वर्ष एवं नैतिकता, दूसरा है 3 से 6 वर्ष एवं भाषा, तीसरा 8 से 10 वर्ष एवं समाजीकरण या 16 से 19 वर्ष एवं संज्ञानात्मक। चलिए जल्दी से कमेंट कर दीजिए राइट आंसर क्या रहेगा। गिरो अवस्था किस आयु वर्ग एवं विलंब विकास से संबंधित है? आंसर आ चुके हैं, टाइम भी खत्म हो चुका अपना। राइट आंसर रहेगा साथियों 8 से 10 वर्ष एवं सामाजिकरण का काल है ये। सी ऑप्शन जिन्होंने भी बताया है प्रश्न नंबर उनसाठ में बहुत अच्छी तैयारी है और शानदार आंसर किया है साथियों। आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन 60 नंबर। चलिए 60 नंबर क्वेश्चन आ चुका है। पियाजे के अनुसार संज्ञानात्मक विकास की तृतीय अवस्था कौन सी है? यूपी टेट 2018 लेवल फर्स्ट। जल्दी से कमेंट कर दीजिए राइट आंसर क्या रहेगा। पियाजे के अनुसार संज्ञानात्मक विकास की तृतीय अवस्था कौन सी है? चार विकल्प आपके सामने, औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था या संवेदी गामक अवस्था। चार विकल्प आपके सामने है साथियों। आंसर आ चुके हैं, राइट आंसर भी आ चुका है साथियों, बिल्कुल बहुत ही बढ़िया साथियों। चलिए जी राइट आंसर क्या रहेगा? 60 नंबर का राइट आंसर रहेगा मूर्त संक्रियात्मक अवस्था। सी ऑप्शन जिन्होंने बताया करेक्ट आंसर है। चार अवस्थाएं बताई, चारों ऑप्शन में देखिए संवेदी गामक जो है वो 0 से 2 वर्ष तक होती है, आप सभी को पता है। फिर आती है पूर्व संक्रियात्मक 2 से 7 वर्ष तक, 3 नंबर पर आती है मूर्त संक्रियात्मक अवस्था 7 से 11 वर्ष तक, और फिर आती है लास्ट औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था 11 वर्ष से ऊपर, 11 वर्ष से ऊपर। तो चार अवस्थाएं बताई है जीन पियाजे ने। तीसरी अवस्था का नाम पूछा गया था, कौन सी है? मूर्त या ठोस संक्रियात्मक अवस्था। राइट आंसर रहेगा सी ऑप्शन। तो साथियों ये थे आज के कुल 30 क्वेश्चन। आपके 30 में से कितने सही हुए कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। कल हम जो है लगभग 50 क्वेश्चन लाने की कोशिश करेंगे, 50 प्लस क्वेश्चन लाएंगे, और जब 100 से अधिक लोग अपने इस लाइव सेशन में जुड़ने लग जाएंगे तब से हम 100 परसेंट स्टार्ट कर देंगे, ताकि आपके जो 5000 प्लस पर्सन है वो जल्दी जल्दी से हो जाए। साथियों आज का सेशन कैसा लगा ये भी बताएं कमेंट बॉक्स में। आपका और कोई सुझाव हो जल्दी से बता दीजिए, कितने सही हुए ये ज़रूर बताएं। अभी तक भी आपने लाइक नहीं किया तो लाइक ज़रूर कर दे साथियों, मेहनत लगती है इस प्रकार के वीडियो कलेक्शन करने में। तो साथियों ये थे आज के कुल 30 क्वेश्चन।
आगे अगले वीडियो में मिलेंगे साथियों, तब तक के लिए सभी साथियों को जय हिंद, जय भारत, थैंक यू, शुभ रात्रि।